आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे खूबसूरत महिला एक्ट्रेस marilyn Monroe की। Marilyn Monroe की बात करें तो आपको पता ही है, अभी सुशांत सिंह राजपूत ने खुदकुशी की और Marilyn Monroe भी डिप्रेशन का शिकार थी। इतनी सक्सेसफुल एक्ट्रेस, ग्लैमर के लिए मशहूर, सेंसुअलिटी के लिए मशहूर Marilyn Monroe के बारे में बताया जाता था, इनको एक सेक्स सिंबल के तौर पे देखा जाता था। लेकिन Marilyn Monroe जो हैं वो बहुत ही ज्यादा अच्छी इंसान थी। ये बताती थी कि मुझे पैसा नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ प्यार चाहिए। जीवन भर सच्चे प्यार को तरसती रही और अल्टीमेटली डिप्रेशन का शिकार हो गई और इनकी मौत हो गई। एक्सेसिव ओवरडोज ऑफ पिल्स की वजह से इनकी मौत हो गई। नींद की गोलियां खाती थी। तो जितनी जल्दी इनका करियर ऊपर गया उतनी ही जल्दी नीचे आया। बहुत ही छोटा सा सफर था, लेकिन ये जो सफर था इसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया, क्योंकि बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड थी। और सबसे बड़ी बात है, बहुत स्ट्रगल किया था बचपन में, बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया था। पैसे थे नहीं, गरीबी में जीवन बीता, कई बार सेक्सुअल अब्यूज हुई, उसके बावजूद इतनी फेम इन्होंने पाई, इतनी ऊंची ऊंचे पद पे पहुंची। बहुत हर कोई इनको बहुत चाहता था। लेकिन वही है ना कि जब सितारे गर्दिश में आते हैं तब आप कुछ कर नहीं सकते। तो आज हम Marilyn Monroe की बात करेंगे दोस्तों। बहुत सारे इंटरेस्टिंग चीजें हैं जानने के लिए, तो बने रहिए मेरे साथ। Marilyn Monroe की बायोग्राफी। सिरन्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के लिए स्मार्ट कोर्स हमने बनाए हैं, आप उसको ईएमआई पे अवेल कर सकते हैं। इसके लिए आपको StudyIQ का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, वहां से आप अवेल कर लीजिए। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम बात करें Marilyn Monroe, तो भैया इनका जन्म हुआ था हॉलीवुड, जी हाँ, कैलिफोर्निया लॉस एंजलिस, 1926 में इनका जन्म हुआ, 1 जून 1926। इनका नाम मॉर्टेंसन था, नॉर्मा मॉर्टेंसन। इन्होंने अपना नाम 20 साल बाद चेंज किया, ठीक है ना। शुरुआत में इनका जो नाम था ना Marilyn Monroe, इनका ओरिजिनल नाम नहीं है, ये तो इनकी दादी जी का नाम है। इन्होंने अपना नाम बहुत बाद में चेंज किया जब ये मूवी इंडस्ट्री में आई, समझ रहे हैं। पिताजी कौन थे नहीं पता। Marilyn Monroe कई बार इन्होंने अपने पिताजी को खोजने की कोशिश की, खाली नाम पता था, कौन है बिल्कुल नहीं पता, और इनके पिताजी इनको मिले भी नहीं। माताजी जो थी वो मेंटली अनस्टेबल, उनको दिमागी बीमारी थी, जिसकी वजह से Marilyn Monroe कभी इस घर तो कभी उस घर, फॉस्टर होम्स में रहती थी। पैसे थे नहीं, इनकी माताजी के पास पैसे थे नहीं, ऑड जॉब्स करती थी, बहुत मुश्किल था इनकी माताजी को, मतलब इनकी जो मम्मी थी वो इनको पाल नहीं पाती थी। तो कई बार Marilyn Monroe को दूसरे घरों में रहना पड़ता था, दूसरे के पेरेंट्स जो होते थे वो इनको ले जाते थे, फॉस्टर होम्स जिनको कहते हैं। और कई बार तो अनाथालय में रहना पड़ता था। 9 साल की थी जब Marilyn Monroe, तो इनकी माताजी का नर्वस ब्रेकडाउन हो गया, अब जब इनकी माताजी का नर्वस ब्रेकडाउन हुआ, वो चली गई पागल खाने, तो Marilyn Monroe को फिर ऑर्फनेज भेजा गया। और इस दौरान Marilyn Monroe बहुत कई बार इनको अब्यूज किया गया, सेक्सुअल असॉल्ट हुआ इनके साथ कई बार। यहां तक इन्होंने खुद बताया है कि मेरे साथ बलात्कार तक हुआ है जब मैं 11 साल की थी। इतनी बुरी हालत, क्योंकि ना ही माताजी ना ही पिताजी, कोई है नहीं, ना ही कोई भाई बहन। एक हाफ सिस्टर थी जिनसे इन्होंने कभी बात नहीं की। तो बहुत ही मुश्किल भरा जीवन था, पैसे बिल्कुल भी नहीं थे, मम्मी का प्यार भी नहीं, पिताजी का भी प्यार नहीं, कुछ भी नहीं देखा Marilyn Monroe ने। और इसीलिए जीवन भर चाहती रही कि कोई मुझे प्यार करे। जब इनकी पहली शादी हुई थी तो इन्होंने अपने पति से बोला था, 16 साल की थी जब इनकी पहली शादी हुई थी, कि आ, मुझे एक बच्चा चाहिए। ठीक है, Marilyn Monroe को कभी एक बच्चा नहीं था और बच्चों से बहुत ज्यादा प्यार करती थी। लेकिन उनके पति ने बोला कि अभी तुम बहुत छोटी हो, अभी हम आ, मतलब कोई भी अभी बेबी को अभी इस दुनिया में नहीं ला सकते, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। ठीक है, अभी तुम बहुत छोटी भी हो और वो जिम्मेदारी तुम अभी नहीं उठा सकती। और दोस्तों ता उम्र ये चाहती रही और कोशिश करती रही कि इनको एक बच्चा हो जाए। कई बार इन्होंने एडॉप्शन की भी कोशिश की, लेकिन वो नाकाम हुई। तो हमेशा प्यार की तलाश में रही मुनरो, लेकिन इनको प्यार, सही प्यार मिला नहीं। इनकी भी गलती थी, ऐसा नहीं है, इनकी भी बहुत गलती थी, लेकिन वही है ना कि अब पछताए होए क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। एनीवे, पढ़ाई तो होनी ही नहीं थी ऐसे माहौल में, तो 15 साल की उम्र में ड्रॉप आउट थी, 15 साल की उम्र में इन्होंने स्कूल छोड़ दिया। अब ना ही माताजी हैं ना ही पिताजी हैं, कहां जाएं? ऑर्फनेज में बोला गया कि तुम ऑर्फनेज जाओ, अनाथालय जाओ, तो उससे बचने के लिए इन्होंने शादी कर ली। ठीक है, इन्होंने उस समय जेम्स डोहर्टी से शादी कर ली 1942 में, 1942 में Marilyn Monroe की 3 शादियां हुई थी। 1942 में 16 साल की थी, इन्होंने शादी कर ली। और डोहर्टी जो थे वो ठीक ठाक काम करते थे। अब उस समय तो पता नहीं था कि Marilyn Monroe इतनी बड़ी एक्ट्रेस हो जाएंगी, और अभी तक ये मॉर्टेंसन ही है, अभी तक इन्होंने नाम नहीं चेंज किया है। लेकिन इनके हस्बैंड बताते हैं, मैं एक डॉक्यूमेंट्री देख रहा था, उसमें इनके हस्बैंड ने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो बहुत ही अच्छी लड़की थी, इतना कुछ इसके साथ हुआ था लेकिन कभी भी वो इसके ऊपर नहीं चढ़ी। मतलब वो जो स्ट्रगल था, ऐसा नहीं था कि जो इस जिस प्रॉब्लम से ये जूझ रही थी वो इसके दिमाग में घर कर जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। बहुत ही सॉफ्ट स्पोकन, जिम्मेदार लड़की, एक बहुत खाना बहुत बढ़िया बनाती थी, है ना, और सारी जिम्मेदारियों को निभाना तो बहुत अच्छा लगता था, इसकी कंपनी बहुत अच्छी। और दोस्तों ये तो बात है, Marilyn Monroe के साथ जो भी रहा बहुत एंजॉय किया इनके साथ, है ना, बहुत फनी थी ये, इनका ह्यूमर कमाल का था। हालांकि इनको डम ब्लॉन्ड बोला गया था बाद में, लेकिन एक्चुअली में बड़ी इंटेलिजेंट थी और इनका फेस ही इतना स्माइलिंग था। इनकी स्माइल पे तो भैया जॉन एफ कैनेडी तक मर गए थे, है ना, वो तक ढेर हो गए थे, तो बाकी तो आप छोड़ ही दीजिए। लेकिन इनका मजाक भी बहुत उड़ाया गया। Marilyn Monroe हंसी का पात्र कई बार बनी। जब ये गलियों में जाती थी, ठीक है, तो जिस तरीके से चलती थी लोग इनकी चाल का मजाक उड़ाते थे। जब ये निकलती थी सड़क पे तो पीछे काफी लोग जैसे ये चलती थी ना वैसे इमिटेट करते थे, इनको चिढ़ाते थे। और जैसे ही मैरिलिन marilyn Monroe पीछे देखती थी तो बिल्कुल वो नॉर्मल, तो बड़ा उनको इस चीज से गुस्सा भी आता था, है ना। उसके बाद दोस्तों हम ये देखते हैं कि 16 साल में इनकी शादी हुई, ठीक है। अभी तक कुछ भी नहीं पता है क्या करना है, अभी तक यही है कि सिर्फ और सिर्फ हाउसवाइफ बनना है। अपने पति से बोला कि मुझे एक बच्चा चाहिए, और इनके पति ने बोला कि अभी तुम रेडी नहीं हो, ठीक है, और अभी हम किसी भी बेबी को, किसी भी बच्चे को इस दुनिया में नहीं लाएंगे। काफी मनाने की कोशिश की मुनरो ने, लेकिन मानी ना, इनका इनके पति माने नहीं। उसके बाद वर्ल्ड वॉर टू शुरू हो गया। अब आपको पता ही है वर्ल्ड वॉर टू में अमेरिका इंटर हो गया था 1942 में। 41 में पर्ल हार्बर अटैक हुआ, मेरा पूरा सेपरेट वीडियो आप देख लीजिएगा पर्ल हार्बर पे। और 42 में, मतलब 41 में दिसंबर में ही अमेरिका इंटर हो गया। तो इनके हस्बैंड भी गए देश को सेवा देने के लिए, ठीक है। अब जब इनके हस्बैंड बाहर थे तब भैया इनकी जिंदगी बदल गई। कई बार अनएक्सपेक्टेड चीजें हो जाती हैं। हुआ क्या कि उस समय आर्मी का मोराल काफी डाउन था, ठीक है ना। हिटलर ने इधर, हिटलर तो बैंड बजाय पड़ा था, ये आपको पता ही है, ठीक है, और इधर जापान, तो आर्मी का मोराल बहुत ज्यादा डाउन था। तो एक फोटोग्राफर आया और उसने कुछ खूबसूरत लड़कियों को इकट्ठा किया और उनकी फोटो क्लिक की और बाकायदा मैगजीन में छापने लगा वो, समझ रहे हैं, ब्लू मैगजीन आती थी उस समय, और उसमें फोटो छापने लगा। Marilyn Monroe, देखिए जब शुरू में जब इंसान बच्चा होता है, ठीक है, तब तो 16-17 साल की उम्र में उसका शरीर इतना डेवलप नहीं हुआ होता है, लेकिन 16 के बाद आपके हार्मोन जो है वो स्पाइक करते हैं, आपका शरीर डेवलप होने लगता है, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, ठीक है। और बहुत सारी चीजें चलती हैं इस उम्र में, है ना। ये एज जो होती है, ये ये जो पीरियड होता है, इसमें समझ में नहीं आता है, ठीक है, और एक तरीके का गोल्डन फेज होता है। तो यहां पे Marilyn Monroe का भी अब शरीर डेवलप होने लगा था, ठीक है ना। Marilyn Monroe जो कि पहले बहुत अच्छी नहीं लगती थी, सुंदर बहुत थी, लेकिन अब 16-17 साल आते आते Marilyn Monroe हद से ज्यादा अट्रैक्टिव लगने लगी, बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगने लगी, ठीक है। इनका पूरा शरीर डेवलप हो गया था। अब ये फोटोग्राफर ने तुरंत इसको देख लिया, ठीक है, और इनको नोटिस किया और इनको फोटोग्राफी के लिए बुलाया। Marilyn Monroe ने पोज मारे और उसके बाद जब इनकी फोटो छपी, लाइन लग गई मैगजीन्स की। तो पति है बाहर, ठीक है, और <laughs> वो नहीं है घर पे, लेकिन इसका बहुत अच्छे से फायदा उठाया। पति को नहीं पता था, इनके हस्बैंड को नहीं पता था कि Marilyn Monroe जो है वो फोटोग्राफी में व्यस्त है, लेकिन इनकी खूब सारी फोटो निकाली गई और मैगजीन के कवर पेज पे छापी गई। बहुत सारी मैगजीनों की लाइन लग गई और इनकी फोटो जो है वो कवर पेज पे छापी गई। और उसके बाद एक बार क्या हुआ था कि इनके पति जो थे वो फ्रंट पे थे, ठीक है, तो इनके साथ जो जो सोल्जर्स थे, जो सैनिक थे, वो एक मैगजीन को देख रहे थे और उस कवर पेज पे इनकी पत्नी की फोटो थी। तो डोहर्टी ने बोला कि अरे ये तो मेरी बीवी है, देखो देखो मेरी बीवी की फोटो। तो जो बगल में सैनिक थे बोलते हैं हाँ हाँ ठीक है, ओके, बहुत हो गया। उनको मजाक लग रहा था, उनको विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इतनी खूबसूरत लड़की इसकी बीवी हो सकती है। अब दोस्तों वही है ना कि एक बार आपको पैसे का चस्का लग गया, फेम का चस्का लग गया, पॉपुलैरिटी का चस्का लग गया, तब थोड़ा सा अपने आप को संभालना मुश्किल होता है। मुनरो भी इसी वक्त से गुजरी। अब 16-17 साल कौन सी बहुत बड़ी उम्र होती है, ठीक है। 4 साल तक इनकी शादी ठीक चली, लेकिन अल्टीमेटली जब बहुत सारे असाइनमेंट मिलने लगे Marilyn Monroe को, तो इनके पति ने बोल दिया कि देखो तुम बहुत ज्यादा व्यस्त रहती हो, अब तुम मुझे यह बताओ कि क्या तुमको मेरे साथ रहना है, 1946 के बाद है 1946, क्या तुमको मेरे साथ रहना है या फिर यही सारी चीजें करनी है, जैसा बताओ। तुम रास्ता बिल्कुल खुला है, अगर तुमको जाना है तो जाओ, कोई रोकेगा नहीं, लेकिन अगर तुमको रहना है तो तुमको ये ग्लैमर इंडस्ट्री छोड़नी पड़ेगी। और ध्यान दीजिएगा अभी तक मूवी में कोई काम नहीं मिला है। तो Marilyn Monroe ने फिर डिसाइड कर लिया कि उस समय तो मिस मॉर्टेंसन थी अगर बात करें, तो उन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि मैं छोड़ रही हूं तुमको, और डाइवोर्स दे दिया अपने पहले पति को। 4 साल ही शादी चली, 1942 से लेकर 46 तक, 16 साल में शादी हुई थी, 20 साल आते आते इन्होंने अपने पति को छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि इनको अपना करियर बनाना था। और उसके बाद अपने पहले पति से कभी नहीं मिली। समझ गए? 20 साल आते आते Marilyn Monroe एक अच्छी मॉडल बन गई थी और 20 साल में इन्होंने अपना नाम चेंज कर लिया था। हालांकि ऑफिशियल 1956 में किया था, 1956 लीगली इनका नाम चेंज हुआ था, लेकिन 20 साल की जब हुई तो इन्होंने अपना नाम चेंज कर लिया था। और इन्होंने 20 साल की हुई तो अपना पहला मूवी कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। एक्चुअली हुआ क्या था दोस्तों कि आ, हर मैगजीन के कवर पे तो इनकी फोटो होती थी और बहुत ज्यादा खूबसूरत हो गई। देखिए जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ती जा रही थी ये और ज्यादा खूबसूरत होती जा रही थी, है ना। मैंने आपको फोटो दिखाई ना, बहुत ज्यादा खूबसूरत, ठीक है। तो लोग तो वैसे ही पागल थे। अब ऐसी एक्ट्रेस को अगर मूवी में कास्ट करेंगे तो जाहिर सी बात है बड़ा प्रॉफिट होगा। तो ट्वेंटिएथ सेंचुरी फॉक्स, जो कि एक बहुत बड़ा प्रोडक्शन हाउस है, स्टूडियो है, उन्होंने Marilyn Monroe को नोटिस किया, ठीक है, और उसके बाद इनको एक रोल दिया। अब रोल जो था वो बहुत ही इनका गेस्ट अपीयरेंस था, एक छोटा सा रोल था, स्कूडा हो स्कूडा हे में, ज्यादा रोल था ही नहीं, 5-6 मिनट का था, लेकिन ब्रेक तो मिला इनको। उसके बाद Marilyn Monroe ने अपने ऊपर और थोड़ा फोकस किया, ठीक है, कॉस्मेटिक सर्जरी भी कराई, अपनी नाक की थोड़ी सर्जरी करवाई, और फिर इनके, इनको एक के बाद एक कॉन्ट्रैक्ट मिलते रहे। 12 महीने का इनका ट्वेंटिएथ सेंचुरी फॉक्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट था, और उसके बाद कोलंबिया पिक्चर ने, जैसे ही 12 महीने एक साल खत्म हुए, कोलंबिया पिक्चर ने इनको साइन कर लिया। कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, जब भी आप एक्टर या एक्ट्रेस होते हैं तो आपको कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ता है कि इतने महीने के लिए, इतने साल के लिए आप हमारे साथ ही मूवी करेंगे, समझ गए? तो ये चीज है।
अब हम ये देखते हैं कि इधर इनको मूवी मूवी में इतनी ज्यादा इनको सक्सेस फिलहाल नहीं मिल रही है, ठीक है, लेकिन कमर्शियल एड्स बहुत ज्यादा कर रही हैं, कमर्शियली इनको बहुत ज्यादा एडवर्टीजमेंट ये काफी कर रही थी और इनको खूब सक्सेस मिली। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ इन्होंने प्लेबॉय मैगजीन जो एडल्ट मैगजीन होती है उसके लिए इन्होंने न्यूड पोस्ट दिया और ये बहुत ज्यादा फेमस हुआ था। बाद में जब स्टार हो गई थी, देखिए Marilyn Monroe बहुत बड़ी स्टार जब हो गई थी, अभी दो तीन साल में हो ही जाएंगी, अभी जब जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो आ, बहुत लोग इनसे जलने भी लगे थे और इनका कैरेक्टर असैसिनेशन बहुत हुआ। तो ये जो कैलेंडर के लिए प्ले बॉय में एडल्ट मैगजीन आया करती थी, आपको मतलब आपको तो नहीं, ठीक है, ये शायद इसका ये लेकिन चर्चा में रहती है कई बार, ठीक है। तो प्ले बॉय की बात करें तो इस मैगजीन के लिए इन्होंने न्यूड पोस्ट दिए, है ना। अब इस पे काफी ज्यादा बवाल भी हुआ था बाद में जब ये स्टार बन गई थी। बाद में यही फोटो दिखा के बताया जाता था कि देखो ये तुम्हारी स्टार है, इसको तुम फॉलो करते हो, ये देख लो कोई डिग्निटी है इसके अंदर। इस तरीके का character character assassination Marilyn Monroe के साथ बहुत बार हुआ, समझ रहे हैं। लेकिन कहानी आगे बढ़ती है, इन्होंने अभी तक इनको मूवी में बहुत ज्यादा सक्सेस नहीं मिली। अल्टीमेटली हम देखते हैं दोबारा इन्होंने ट्वेंटिएथ सेंचुरी फॉक्स के साथ दूसरा कॉन्ट्रैक्ट साइन किया और ये जो कॉन्ट्रैक्ट था ये सात साल के लिए था, सात साल के लिए था कॉन्ट्रैक्ट और पैसे भी बढ़ा दिए, 500 डॉलर एक हफ्ते के 500 डॉलर, मतलब उस समय महीने के लाखों लाखों रुपए कमा रही थी, समझ रहे हैं। अगर हम इंडियन करेंसी की बात करें, Marilyn Monroe, पैसे की कोई कमी नहीं, ठीक है, खूब इनको फेम मिल रही है, खूब इनको शोहरत मिल रही है, पैसा भी बहुत बढ़िया मिल रहा है। लेकिन वही मैं ना कि काफी लोग इनसे जलने भी लगे थे, कैरेक्टर असैसिनेशन। अब दोस्तों हम इनकी मूवीज की बात कर लेते हैं। देखिए 1953 में हम ये देखते हैं कि इनकी बहुत सारी मूवीज आई जो कि बहुत ज्यादा हिट रही। हम इनकी सिर्फ इंपॉर्टेंट मूवी की बात करेंगे, ठीक है। अब इसमें नायग्रा मूवी थी, how to marry a millionaire movie थी, द सेवन ईयर इच 1955 में आई, Prince and the Showgirl, bus stop 1956 में आई। लेकिन 1957 तक दोस्तों हम देखते हैं कि ये तंग आ गई थी। क्यों तंग आ गई थी? देखिए दोस्तों इनकी, ठीक है, इमेज क्या बन गई थी कि आ, ये जिस तरीके के रोल प्ले करती थी ना, एक ही तरीके के कैरेक्टर, ठीक है, कि एक ब्लॉन्ड गर्ल है, है ना, और वो मर्दों को रिझा रही है, ठीक है, एक बेवकूफी वाला कैरेक्टर इनका होता था, कोई इंटेलेक्ट नहीं होता था उस कैरेक्टर का। तो लोगों ने, अब जो लोग मूवी में देखते हैं वही मान, मानना शुरू कर देते हैं, तो लोग इनको समझने भी लग, यही लगे थे। तो इनको डम्ब ब्लॉन्ड बोला गया था कि क्योंकि हेयर इनके ब्लॉन्ड हेयर थे, ठीक है, तो इनको बोला जाता था कि इसको कुछ आता ही नहीं है, ये तो बेवकूफ है, कोई इंटेलेक्ट है ही नहीं, कोई डिग्निटी है ही नहीं। लेकिन ऐसा नहीं था, Marilyn Monroe was highly intelligent, तभी तो यहां तक पहुंची ना, और बहुत फनी थी, ह्यूमर और काफी ज्यादा दिमाग वाली थी ये, ठीक है, बहुत अच्छे से मैनेज करती थी चीजों को। लेकिन फिल्मों में ऐसा पर्सपेक्टिव बनाया था, इनको एक सेक्स सिंबल के तौर पे दिखाया जाता था, बस और कुछ नहीं।
समझ रहे हैं? तो ये इस, ये जो इतने टाइम से ये जो एक तरीके से कहते हैं ना कि इमेज बनी हुई थी, उससे तंग आ गई थी Marilyn Monroe और उसको चेंज करना चाह रही थी। तो उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने बोला कि बस अब मैं सीरियस रोल्स करूंगी। ऊपर से लोग इनका बहुत मजाक उड़ाते थे, जैसा कि मैंने बताया कि लोग इनका काफी मजाक उड़ाते थे। जब ये रोड पे चलती थी इनको इमिटेट करते थे, ये कहीं से जा रही होती थी तो टॉन्ट पास किया जाता था इनको, ठीक है। देखिए Marilyn Monroe एक ऐसे परिवार से आती थी, परिवार क्या परिवार था ही नहीं इनका। Marilyn Monroe ने कभी पढ़ाई तो की नहीं थी, ठीक है, तो वो चीज तो लैक करती थी इनमें, है ना। एक टाइम पे वो चीज पता लग ही जाती है, है ना। अगर आप पढ़ते लिखते या तो आप उसको कवर अप कर जाइए, लेकिन Marilyn Monroe ये कवर अप नहीं कर पाती थी। तो जिस तरीके से चलती थी, जो बात करने का लहजा था, लोग थोड़ा सा इसको बहुत ही मजाक में लेते थे, समझ रहे हैं। लेकिन अब दोस्तों प्रॉब्लम शुरू होंगी, क्योंकि देखिए जैसा कि मैंने बताया पैसा इनके पास बहुत आ रहा है, लेकिन दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि एक ही तरीके का बार बार ये रोल प्ले कर रही है और इनको एक सेक्स ऑब्जेक्ट के तौर पे दिखाया जाता था। लेकिन वही है ना कि भैया मूवी इंडस्ट्री को इनकी एक झलक से बहुत फायदा हो रहा था, तो कोई और सीरियस रोल देने के लिए इनको तैयारी नहीं था, यही रोल करते जाओ क्योंकि खूब पैसा आ रहा था, समझ गए। तो ये चीज है। अब दोस्तों इसी दौरान इनकी एक और शादी होती है। इनके हस्बैंड जो थे, जो दूसरे हस्बैंड थे, जिनका नाम था जो डी मैगियो, 1954, ठीक है। 1954 आते आते इनकी जो मैंने आपको मूवीज दिखाई ना, सुपर डुपर हिट हुई थी, ठीक है, सारी नहीं लेकिन इसमें मोस्ट ऑफ देम इनकी मूवीज जो है, लेटर मूवी ज्यादा अच्छी नहीं चली, लेकिन ज्यादातर how to marry a millionaire, seven year itch, ये बहुत हिट हुई थी, है ना। तो काफी बड़ी स्टार थी। अब जो डिमैगियो जो थे वो थोड़े अलग किस्म के इंसान थे, लेकिन अगर Marilyn Monroe की लाइफ देखें तो सिर्फ एक ही इंसान था जिसने Marilyn Monroe से सच्चा प्यार किया, वो था जो डिमैगियो, ठीक है। लेकिन इनसे भी एक साल के अंदर ही इनसे डिवोर्स हो गया। कैसे? चलिए अब हम इस पे आते हैं, इस कहानी पे आते हैं। Marilyn Monroe की बात करें तो अरे यार बार बार <laughs> ये साउंड आ जा रहा है, एक्चुअली मुझसे की दब जा रही है, I am sorry. तो Marilyn Monroe की बात करें तो हुआ क्या कि जो डिमैगियो थे ये काफी इंटेलेक्चुअल इंसान थे, काफी पढ़े लिखे इंसान थे। और जो डिमैगियो की बात करें तो दोनों एक दूसरे से करीब आए, दोनों एक दूसरे के करीब आए, जो डिमैगियो की बात करें। और उसके बाद इन दोनों ने शादी कर ली, ठीक है। अच्छा खासा मतलब पैसा तो बढ़िया कमाते ही थे ये, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वही है ना कि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा, जो डिमैगियो का भी यही कहना था, कॉन्फ्लिक्ट होना शुरू हो गया, क्योंकि Marilyn Monroe जो हैं उनके काफी मर्दों से अफेयर थे, Marilyn Monroe के काफी आदमियों से अफेयर थे, काफी अफेयर रहे हैं Marilyn Monroe के। साथ ही साथ जो डिमैगियो चाहते थे कि जो डिमैगियो को लैमलाइट ज्यादा पसंद नहीं थी। इनफैक्ट जब कोई अवार्ड सेरेमनी होती थी तो Marilyn Monroe तो अंदर जाती थी, जो डिमैगियो बाहर ही खड़े रहते थे, वो अंदर तक नहीं जाते थे। तो ये बहुत ज्यादा डिफरेंसेस हुए। जो डिमैगियो को ये चीज खटकने लगी कि बार बार Marilyn Monroe जो है वो अपने प्रोजेक्ट्स में बिजी हैं, मुझे छोड़ के जा रही हैं, ये चीजें काफी ज्यादा खटकने लगी। और एक होता है ना जलन, है ना, वो ईगो पे जो चोट हो जाती है, वो जो डिमैगियो के साथ होने लगा।
और एक साल के अंदर अंदर जब कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज्यादा बढ़ गए तो जो डिमैगियो ने Marilyn Monroe को छोड़ दिया। लेकिन यह बहुत ज्यादा घातक साबित हुआ Marilyn Monroe के लिए, समझ रहे हैं, यह बहुत ज्यादा घातक साबित हुआ। यह अच्छा नहीं था क्योंकि इससे बहुत, ये काफी न्यूज चली ये, क्योंकि जब इन दोनों को साथ में देखा जाता था तो सब बताते थे अरे ये तो आइडियल कपल है, है ना, ये तो बहुत अच्छा है, लेकिन एक्चुअली ऐसा हुआ नहीं, ठीक है। और इसके बाद जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा, Marilyn Monroe जो हैं वो डिप्रेशन का शिकार होती गई। 1955 के बाद से सब कुछ बदल गया। 1957 में ये न्यूयॉर्क आई, इन्हों, इन, इनको लगा कि बहुत हो गया, कैलिफोर्निया में ठीक है मूवीज कर ली, लेकिन अब मैं कुछ सीरियस एक्टिंग करूंगी। तो इन्होंने बाकायदा एक्टिंग सीखी, कुछ सीरियस एक बाकायदा बहुत बड़ा एक ग्रुप था, उनसे बाकायदा एक्टिंग सीखी और इन्होंने बोला कि मैं अब सीरियस रोल्स करूंगी। लेकिन वो सीरियस रोल्स जब इन्होंने बाकी की मूवीज की, लेटर मूवीज की, द मिसफिट जैसे, ये ज्यादा हिट नहीं हुई। हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ने लगा वैसे वैसे Marilyn Monroe जो हैं वो बहुत दिक्कत में आने लगी, ठीक है। एक तो वैसे ही एक बार इनका मिसकैरेज भी हो गया था, ठीक है। क्या हुआ था कि जब इनकी शादी, इनकी इन्होंने जब तीसरी शादी की थी, जो कि एक प्ले राइट थे, इनके तीसरे हस्बैंड का नाम था, ठीक है, जो कि एक बहुत मशहूर प्ले, प्ले राइट थे आर्थर मिलर, इन्होंने 1956 में शादी की थी। इसी दौरान इनका मिसकैरेज हुआ था, समझ रहे हैं। अब जैसा कि मैंने बताया कि ये चाहती थी एक बच्चा, एक बच्चा हो जाए, उसको मैं बहुत ज्यादा प्यार करूं, जो मुझे नहीं मिला वो मैं अपने बच्चे को दूं, ठीक है। लेकिन ये हो नहीं पाया, अनफॉर्चुनेटली ये हो नहीं पाया, इनको कभी भी बच्चा हुआ ही नहीं, है ना। और जब हुआ तो मिसकैरेज हो गया। तो ये बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशन में आ गई थी, डिप्रेशन में रहने लगी थी, ठीक है। ऊपर से अब Marilyn Monroe में वो बात नहीं रही थी। देखिए 30 साल अब उम्र हो गई थी, 1956 के बाद 30 साल उम्र, अब कुछ लाइफ स्टाइल भी ऐसी हो गई थी Marilyn Monroe की कि बहुत ज्यादा दिक्कत, शराब भी बहुत ज्यादा पीने लगी थी, डिप्रेशन में थी, तो आपको पता ही है डिप्रेशन में फिर इंसान कुछ काफी गलत चीजें की ओर चला जाता है अगर उसको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिले, समझ रहे हैं। तो Marilyn Monroe डिप्रेशन में चली गई और उनकी जो मूवीज थी 1956 के बाद जो मूवीज आई हैं वो भी बहुत ज्यादा हिट नहीं रही, कुछ एवरेज तो कुछ बिल्कुल बॉक्स ऑफिस फेलियर, ठीक है। तो इसने Marilyn Monroe को और ज्यादा बीमार कर दिया, ये पिल्स लेने लगी। यहां तक कि Marilyn Monroe जब सेट पे जाती थी तो एक टाइम पे क्या था, जब इन्होंने अपना करियर शुरू किया था तो डायलॉग बहुत ही आसानी से स्मूथली बोल देती थी, लेकिन अब ये एक एक सीन के लिए 20-20 25-25 टेक्स लेती थी, समझ ही नहीं आता था कि क्या करूं, इनको क्यू कार्ड की जरूरत पड़ती थी कि कोई मुझे बताए, सामने अगर डायलॉग लिखा हो तभी बोल पाती थी, ठीक है, जिसकी वजह से प्रोड्यूसर इनसे किनारा करने लगे, डायरेक्टर इनसे किनारे हटने लगी। और एक और चीज है कि बहुत ज्यादा एरोगेंट भी हो गई थी।
प्रोड्यूसर जब इनसे कोई सीन करवाते थे तो ऐसी हरकतें करती थी जो बड़ी बड़ी एनोइंग होती थी। अब प्रोड्यूसर को तो मूवी बनानी है, डायरेक्टर को मूवी बनानी है, ठीक है, लेकिन Marilyn Monroe बार बार इस चीज में फेल हो जा रही थी, तो जिसकी वजह से बड़ा इरिटेशन था और कोई भी डायरेक्टर फिर एक टाइम पे इनके साथ काम नहीं करना चाहता था। सेल्फ डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर हो गया था इनका, अपने आप को नुकसान पहुंचाती थी, उल्टे सीधे ख्याल आते थे, मतलब पूरी तरीके से डिप्रेशन में चली गई थी, समझ रहे हैं। और ऐसा लग रहा था कि Marilyn Monroe अब बहुत मुश्किल है, इनका करियर बिल्कुल बर्बादी हो गया है। उसी वक्त एंट्री होती है जो डिमैगियो की। जो डिमैगियो दोबारा इनकी लाइफ में आया जब इनको पता चला Marilyn Monroe बहुत ज्यादा बीमार है, तो हीरो बन के जो डिमैगियो दोबारा इनकी लाइफ में आए और इनको सही किया, इनको थोड़े वक्त मूवी से दूर किया, अपने साथ घुमाया और दोबारा सही हुई Marilyn Monroe, लेकिन पूरी तरीके से नहीं, समझ रहे हैं आप। उम्र जो है Marilyn Monroe की चौंतीस साल हो गई थी और चौंतीस साल में अब जो करियर है इनका ढलने लगा था, अब जो पीक थी वो चली गई थी। अब बहुत और जो हीरोइंस थी, यंग हीरोइंस, उनकी एंट्री हो गई थी जिन्होंने Marilyn Monroe को टेक ओवर कर लिया था। आप समझ रहे हैं, ये चीजें बढ़ती गई। कुछ वक्त के लिए Marilyn Monroe ठीक थी, लेकिन फिर से ये पिल्स लेने लगी और फिर इनका फेमस जॉन एफ कैनेडी से, हालांकि जॉन एफ कैनेडी से जो इनका रिश्ता है बहुत ज्यादा एग्जैजरेटेड है, ऐसा बताया जाता है कि जॉन एफ कैनेडी के साथ भी इनका रिश्ता था, इनकी शायद जॉन एफ कैनेडी के साथ भी रिलेशनशिप में थी, लेकिन ये दोस्तों पूरी तरीके से सही नहीं लगता। जब इनकी बहुत जांच हुई तो ये काफी एग्जैजरेटेड लगता है कि इसको बहुत ही बढ़ा चढ़ा के दिखाया गया है। उसके बाद दोस्तों हम ये देखते हैं कि इनका famous stage incident, famous stage incident वो दोस्तों यूट्यूब पे अवेलेबल है। उसमें क्या हुआ था, जॉन एफ कैनेडी का बर्थडे था, प्रेसिडेंट का बर्थडे था और इनको हैप्पी बर्थडे टू यू गाना था। ये स्टेज पे चढ़ी, जो होस्ट था उसने अनाउंस किया कि Marilyn Monroe के लिए ताली बजाइए। एक बार अनाउंस किया Marilyn Monroe नहीं आई, दूसरी बार अनाउंस किया Marilyn Monroe नहीं आई, तीसरी चौथी बार बड़ी मुश्किल से स्टेज पे आई और जब ये स्टेज पे आई तो पूरी तरीके से नशे में, ठीक है। और उसके बाद जब ये स्टेज पे आई इन्होंने माइक पकड़ा, हैप्पी बर्थडे टू यू की जगह जगह हैप्पी बर्थडे टू गा रही थी। साफ पता चल गया कि Marilyn Monroe बहुत ज्यादा नशे में शराब पी रखी है, ठीक है। तो बड़ा ही ह्यूमिलिएटिंग इंसिडेंट था। मैंने बताया ना कि लास्ट जो इनका लास्ट टाइम था वो बहुत खराब भी था और लोग और ज्यादा हंसने लगे। हंसी का पात्र तो पात्र तो पहले से ही थी, और ज्यादा इनका मजाक उड़ाने लगे, ठीक है। अब 5 अगस्त उन्नीस सौ बासठ की वो रात, 4 अगस्त को ये सोई। ये जब भी सोती थी, डिप्रेशन था तो बहुत सारी दवाइयां लेके सोती थी, है ना, पिल्स लेके सोती थी, उसके बिना इनको नींद ही नहीं आती थी। लेकिन जब 5 अगस्त आया उन्नीस सौ बासठ, ये जगाने से भी नहीं उठी। 36 साल की थी, इनका देहांत हो चुका था। एक पूरी बॉटल इन्होंने नींद की गोलियां थी वो सब खा ली थी। ड्रग ओवरडोज की वजह से इनका देहांत हो गया था 1962, सिर्फ और सिर्फ 36 साल की थी। तो देख लीजिए डिप्रेशन क्या क्या कर सकता है, समझ रहे हैं। डिप्रेशन में सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप बात करें, जिंदगी कभी भी मत खत्म करें, कोई भी गलत स्टेप ना लें। लेकिन यहां पे इनका सुसाइड हम नहीं कह सकते, इन्होंने ओवरडोज ऑफ पिल्स, इसकी वजह से इनका देहांत हुआ, समझ रहे हैं। तो 36 साल की थी ये। अब इसके बाद इनकी मौत के ऊपर बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी भी हुई, बहुत कंट्रोवर्सी हुई इनकी मौत के ऊपर कि ये सुसाइड नहीं है, यहां पे इनके दुश्मन बहुत थे, उन्होंने मार दिया है। उस पर फिलहाल हम नहीं जाते हैं दोस्तों, क्योंकि वो अभी सिर्फ एक मिथ है, ठीक है। Marilyn Monroe तो मर के चली गई, लेकिन इनका देहांत कैसे हुआ वो आज भी बहुत डिबेट का इशू है। लेकिन 99 क्या मुझे तो लगता है जितना मैंने पढ़ा 100% इनकी जो मौत थी ये, ये स्लीपिंग पिल से हुई, इसके ओवरडोज से हुई, समझ रहे हैं। तो Marilyn Monroe 1962 में हमको छोड़ के चली गई, लेकिन कमाल की एक्ट्रेस थी, इनकी खूबसूरती के चर्चे आज भी होते हैं और आज तो इनके नाम से बहुत सारे प्रोडक्ट को बेचा जाता है और कई इनके ऊपर तो रिसर्चेस हुई हैं, ठीक है ना। तो ये चीज है, ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.